हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आज की वीडियो में आपका। तो आज मैं आपको एक्सेल के अंदर कुछ फॉर्मेट्स बनाने सिखाऊंगा। जैसे ये मैंने लिखा है यहाँ पर सोशल मीडिया स्कोर कार्ड, तो इसको मैं स्टेप बाय स्टेप बनाना सिखाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि जब तक आप इसे एंड तक नहीं देखेंगे आपको फिर समझ में नहीं आएगा कि ये मैंने कैसे बनाया है। तो शुरू करते हैं। ये format मैंने यहाँ पर ले लिया और Ctrl N से मैंने एक नया पेज और क्रिएट कर लिया। तो ये format मेरे पास भी है। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट सेल के अंदर यहाँ पर लिखना है सोशल मीडिया स्कोर कार्ड। तो हमारा जो format है वो 7 कॉलम्स के अंदर है। देखो एक कॉलम ये काउंट होता है, दूसरा 3 4 5 6 7, तो ये 7 कॉलम हमारे पास हैं। तो हमें ये 7 कॉलम के अंदर ही क्रिएट करना है। तो सेकंड शीट पे गए, आपको क्या करना है, इसको 7 कॉलम तक ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको इसे मर्ज एंड सेंटर करना है। हमारा पहला कॉलम जो है वो थोड़ा स्ट्रेच है, तो आपको यहाँ से इसे स्ट्रेच कर लेना है। मैं फिर से बता रहा हूँ, देखो ए और बी ये जो हमारी होती है इसको हेडिंग्स बोलते हैं। 1 2 3 और A B C D जो होती है इसको हेडिंग बोलते हैं। तो इन दोनों के बीच में आप कर्सर जब लेकर आओगे तो ये हमारे पास ड्रैग का साइन बनता है। आप इसे प्रेस करें, उसके बाद आप जितना भी कॉलम स्ट्रेच करना चाहें आप इस कॉलम को स्ट्रेच कर लें। ये वाला हमारा 7 कॉलम तक हो चुका है। थोड़ा इसका साइज इंक्रीज कर दें, बोल्ड कर दें। उसके बाद अब जो नेक्स्ट है हमारा, देखो यहाँ पर एक बिल्कुल वाइट पट्टी हमारी बिल्कुल खाली है, तो हम एक कॉलम रो छोड़ के उसके बाद हम की परफॉर्मेंस इंडिकेटर बनाएंगे। तो ये वाला रो मैंने छोड़ दिया बिल्कुल, यहाँ तक 7 तक मैं इसे मर्ज एंड सेंटर कर दूंगा, बिल्कुल वाइट हो जाएगा वो। और यहाँ पर हम मैटर लिखेंगे की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स। अगले साल में हमारी तारीख है ऐसे। तो ये 3 कॉलम तक हमारी मर्ज होती है, मर्ज एंड सेंटर। आप format देख लें, देखो ये पूरे 3 कॉलम तक, इसके नीचे 3 कॉलम हमारे अंडर आते हैं, तो 3 कॉलम तक आपको इसे मर्ज करना है। तो सेलेक्ट करना है और यहाँ से मर्ज कर देना है। अब सेम डेट आगे है, तो मैं इसी को यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर लाके आप पेस्ट करने के लिए एंटर का यूज़ भी कर सकते हैं, एंटर से भी पेस्ट हो जाता है। उसके बाद आप इसको एडिट करना चाहते हैं तो एडिट करने के 3-4 प्रोसीजर होते हैं, मैं आपको बताता हूँ। एक तो आप इस पर डबल क्लिक कर सकते हैं, डबल क्लिक करने से भी इसके अंदर आपका जो कर्सर है वो आ जाएगा, आप इसमें एडिटिंग कर सकते हैं। या फिर आप इस पर क्लिक करके कीबोर्ड से F2 press कर सकते हैं, तब भी आप एडिट कर सकते हैं। या फिर आप इस पर क्लिक करके, ये हमारा फॉर्मूला बार होता है, आप यहाँ पर भी जाके एडिट कर सकते हैं। तो 3-4 प्रोसीजर से आप इसको एडिट कर सकते हैं।
इस तरह से। अब जो अगला है हमारा XYZ website, ये थोड़ा सा स्ट्रेच है और टारगेट, एक्चुअल और कमेंट्स ये सेम है हमारे। क्लिक करके आप इसे सेंटर अलाइनमेंट यहाँ से कर लें। उसके बाद इसमें आपको टारगेट लिखना है, अगले कॉलम के अंदर आपका एक्चुअल, कमेंट्स, कमेंट्स वाला कॉलम थोड़ा स्ट्रेच कर लें क्योंकि वो पूरा नहीं आ रहा है इसमें। ऐसे आप इनकी सेटिंग कर सकते हैं। तो इन तीनों को आप यहाँ से सेलेक्ट करें, कॉपी करें, कंट्रोल C से भी आप कॉपी कर सकते हैं और नेक्स्ट कॉलम में जाके एंटर प्रेस कर दें तो ये पेस्ट हो जाता है। इसमें भी आप सही मार्जिन यहाँ पर डाल दें। थोड़ा स्ट्रेच है तो आप यहाँ पर देखो हेडिंग मैंने बताया था अभी, तो दोनों के बीच में कर्सर ला के आप इसे थोड़ा स्ट्रेच कर सकते हैं और इनको सेंटर अलाइनमेंट करना तो यहाँ से सेंटर करें। देखो ये जो अलाइनमेंट होती है डाउन वाली, मैं थोड़ा स्ट्रेच करके दिखा रहा हूँ। ये जो डाउन वाली अलाइनमेंट होती है ये लेफ्ट राइट की अलाइनमेंट है। देखो लेफ्ट में चला गया, सेंटर और राइट है। और ये जो अलाइनमेंट होती है अप डाउन और सेंटर की होती है। देखो अप ये सेंटर है और ये डाउन है। तो ऐसे आप इसकी अलाइनमेंट यहाँ से उस हिसाब से सेट करें, ठीक है। साइज इनका भी थोड़ा सा बढ़ा दें, आप बोल्ड कर दें और यहाँ से 12 कर दें। टारगेट का T capital है इसमें भी, या फिर आप इसे कॉपी कर लें यहाँ से कंट्रोल C और यहाँ पर लाके पेस्ट कर दें, तो इजीली आप इसको सेट कर सकते हैं। Next number of visits, target में इनकी वैल्यू एक्चुअल, यहाँ पर भी हमारी वैल्यू सेम है, अगर आप देखना चाहें तो यही सेम वैल्यू यहाँ पर फिल है। तो इसी वैल्यू को हम यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी और यहाँ पर लाके एंटर प्रेस कर देंगे तो पेस्ट हो जाएगा। हमारा मैटर जो है वो सेंटर अलाइनमेंट में है, तो आप इसे भी सेंटर अलाइनमेंट में ले लें ऐसे। उसके बाद अगर आप कलर करना चाहें, फॉर्मेटिंग है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। नेक्स्ट हमारा जो कॉलम है वो है ट्विटर का, इसे भी आप स्ट्रेस कर लें इस तरह से। 12 साइज और बोल्ड। सेम इसमें टारगेट है, टारगेट को मैं यहीं से कॉपी करूँगा और यहाँ पर एंटर प्रेस करूँगा। उसके बाद यहाँ पर रियल होता है, यहाँ पर आपका कमेंट्स है सेम, कंट्रोल सी से कॉपी और एंटर, कंट्रोल we से है ऐसे, ये सेंटर यहाँ से। सेम फॉर्मेटिंग अगर ये वाली यहाँ पर चाहिए तो उस पर कर्सर रख के आप फॉर्मेट पेंटर का यूज़ भी कर सकते हैं, तो सेम वहाँ पर भी फॉर्मेटिंग हो जाती है। उसके बाद यही तीनों आगे हैं तो तीनों को मैं कॉपी करूँगा, कंट्रोल सी से कॉपी और नेक्स्ट हमारा पेस्ट। उसके बाद इसके मैटर है 99 240 340 है 23। यहाँ पर कमेंट्स में एक है और यहाँ पर दो है। कॉपी करें, कंट्रोल सी से कॉपी और यहाँ पर सेम है पेस्ट कर देंगे, control C paste. Value centre alignment में है ये भी, तो यहाँ से सेंटर अलाइनमेंट यूज़ करें।
अब आपके पास यहाँ पर अगर आप चेक करें format के अंदर तो यहाँ पर एक रो जो है वो बिल्कुल वाइट है, तो हमें इसमें भी एक बिल्कुल यहाँ से सेलेक्ट करके मार्जिन सेंटर करके उसको वाइट पूरा छोड़ देना है। अगले में फेसबुक वैल्यू है, आप इसको यहाँ से पूरे को भी कॉपी कर सकते हैं। कॉपी करके आप यहाँ पर लाएँ और एंटर मार दें, देखो मैटर आपका ऐसे आ जाता है। अगर आप पूरे कॉलम की रो की साइज़ सेम लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर हेडिंग पे इसको कॉपी करना पड़ेगा और फिर यहाँ लाके पेस्ट करना पड़ेगा, तो सेम साइज़ और सेम सेटिंग आपकी आ जाती है। अगर आप सिंपली कॉपी करेंगे तो उसमें सिर्फ मैटर मैटर आता है, उसका जो साइज़ वगैरह सेट किया होगा वो आपका कभी नहीं आएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखें। डबल क्लिक करके ट्विटर की जगह फेसबुक है, बाकी सेम है हमारा, same value, control C copy और एंटर से पेस्ट, सेंट्रल अलाइनमेंट। अब लास्ट हमारा ब्लॉक का रह गया है, तो मैं सेम उसी तरह से इसको राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी करूँगा और इसमें भी एक रो आपको छोड़ देना है और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर दूँगा। इसको भी सेम आपको सेलेक्ट करके मर्ज एंड सेंटर कर देना है। डबल क्लिक करके मैंने बताया था कि एडिटिंग करनी है तो डबल क्लिक करके कर सकते हैं, या फिर उसे फार्मूला बार में, या फिर कीबोर्ड से F2 press करके आप उसे कर सकते हैं।
5 6 और यहाँ पर सेम है तो सिलेक्ट करके again copy and then paste. तो अब हमारा format तो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन बस अब इसमें फॉर्मेटिंग देनी है कलर्स की कि इसमें कलर क्या क्या देने हैं। तो सबसे ऊपर देखो हमारा कलर कैसा है, तो आप उसे सेलेक्ट करें और यहाँ पर ये हेडिंग कलर होता है हमारा, यहाँ से आप इसका फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हैं और उसके पास में यहाँ पर शेडिंग कलर होता है, आप इसका कलर चेंज कर लें, वो वाइट है। नेक्स्ट हमारा सिर्फ इंडिकेटर में जो कलर है वो सेम है, तो आप क्लिक कर दें, चेंज हो जाएगा, ये वाइट रहेगा। उसके बाद ये थोड़ा सा चेंज है और ये ग्रीन, या फिर आप अपने हिसाब से भी इसमें कलर दे सकते हैं जैसा भी आप चाहें। ठीक, उसमें येलो था तो चलो मैं सेम कलर्स वगैरह इनमें दे देता हूँ। आप इस पर क्लिक करें या format पेंटर करें, उससे भी आप इसमें फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। सेम format और सेम format पेंटर से सेम उसमें फॉर्मेटिंग आ जाती है। अब ये वाली फॉर्मेटिंग आपको नीचे भी चाहिए तो उस पर क्लिक करके आप जितने में डालना चाहते हैं फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। तो ये आसानी से आपका format हो जाता है। इसमें रेड है, format पेंटर का इसमें बहुत ज़्यादा यूज़ होगा। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी format पेंटर के ऊपर, इसका यूज़ क्या क्या होता है, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दिया है, आप देख लेना। इनका मैं आपकी बार थोड़ा येलो कर देता हूँ। Format पेंटर सेम ही है।
ऐसे। इसमें थोड़ा डिफरेंट कर देता हूँ। तो इस तरह से हमारा पेज ये हमारा सेट हो गया। उसके बाद अभी इन बीच वालों में भी आप जो भी कलर देना चाहें दे सकते हैं। चलो अभी हमारा जो पेज है वो मैंने ये पोर्ट्रेट के अंदर सेट किया है, पोर्ट्रेट पेज है, लेकिन जो ये format है हमारा, ये format जो है वो लैंडस्केप में है। तो पेज को आपको लैंडस्केप में लेना पड़ेगा। तो लैंडस्केप के लिए आपको पेज लेआउट के अंदर जाना है और पेज लेआउट में जाके आपको यहाँ पर साइज होता है, हमारा साइज जो है आपको यहाँ पर A4 हमारा पेपर होता है, A4 आपको लेना है और यहाँ से ओरिएंटेशन में जाके आपको इसे लैंडस्केप कर देना है। तो देखो यहाँ पर एक डॉटेड लाइन दिखाई दे रही है, तो आपका ये बॉर्डर है, यानी आपका पेज जो है सिर्फ यहाँ तक है। तो हम इनमें अगर थोड़ा थोड़ा मार्जिन बढ़ाना चाहें तो आप इसको सिलेक्ट करें यहाँ से। जैसे मैंने तो तीन कॉलम्स का थोड़ा मार्जिन बढ़ाना है तो आप किसी भी कॉलम के बीच में से पकड़ें, थोड़ा स्ट्रेच करें तो सबका सेम साइज हो जाता है। इसे भी मैं थोड़ा बढ़ा देता हूँ, आपको मार्जिन दिखाई देता रहेगा। आप उस चीज़ का ध्यान रखें ताकि वो दूसरे पेज पर ना जाए। देखो ये पूरा आपका format आ चुका है। अब जब आप इसे प्रिंट प्रीव्यू चेक करते हैं तो प्रिंट प्रीव्यू में जो ग्रिड लाइन्स होती हैं, जो लाइनिंग है, वो आपको दिखाई नहीं दे रही है यहाँ पर। तो उसके लिए क्या करना है, जैसे मैं आपको format दिखा देता हूँ, इसमें ग्रिड लाइन्स आपको प्रॉपर दिखाई दे रही हैं, लेकिन इसकी ग्रिड लाइन्स आपको नहीं दिखाई दे रही हैं, तो आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। पूरे format को एक बार सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आप होम के अंदर जाएं और यहाँ से बॉर्डर के अंदर जाके आप इसको ऑल बॉर्डर करते हैं, तो आपका टोटली जो बॉर्डर है वो ग्रिड लाइन्स जो होती हैं वो प्रिंट में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरह से हमारा ये पूरा का पूरा format जो है वो बन के तैयार हो जाता है। ये वाला परफॉर्मा मैं आपको एक्सेल के अंदर क्रिएट करना बताऊंगा। इसमें तो थोड़ा रफ दिखाई दे रहा है, लेकिन जब ये बनेगा तो बहुत ही अट्रैक्टिव और बहुत ही यूजेबल format है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो मैंने यहाँ पर एक नया पेज ले लिया और यहाँ पर मैं आपको इसको बना के दिखाऊंगा। तो सबसे पहली लाइन जो है हमारी मैक्सिमम डिमांड 04 2022 to 05 2022 of OP ऐसे। तो हमारा जो ये format है इसके अंदर कितने कॉलम हैं वो हमें काउंट करने पड़ेंगे। देखो यहाँ से हम कॉलम काउंट करेंगे, पहला 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ये 22 के करीब है, आपके 22 कॉलम के करीब है। मैं एक बार फिर से काउंट कर लेता हूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, 21 कॉलम है। तो ये जो मैटर लिखा हमें 21 कॉलम तक ऐसे सेलेक्ट करना पड़ेगा, यहाँ तक 21, और इसे यहाँ से आपको मर्ज एंड सेंटर करना पड़ेगा। उसके बाद आप एक कॉलम छोड़ के यहाँ पर आपको नेम ऑफ लिखना है, क्योंकि आपके format के अंदर देखो पहला कॉलम खाली है और उसके ऊपर यहाँ पर ये नेम ऑफ कॉलम है। अब नेम ऑफ कॉलम जो है वो 3 कॉलम के अंदर है, क्योंकि पहले कॉलम के अंदर यहाँ पर सर्कल है और इसके अंदर डिवीजन है। ये जो सर्कल और डिवीजन है ये 90 डिग्री में रोटेट है। देखो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये 90 डिग्री में इस तरह से खड़े हैं। तो आपको इसको भी रैप टेक्स्ट के अंदर जाके, सॉरी यहाँ पर ओरिएंटेशन के अंदर जाके format सेल अलाइनमेंट में आपको यहाँ से इसे रोटेट कर लेना है। ओके, इस पर भी क्लिक करके आपको F4 press कर देना है कीबोर्ड से। F4 means होता है रिपीट लास्ट कमांड, यानी आपकी जो आखिरी कमांड जो इसमें यूज हुई है वही यहाँ पर हो जाएगी। देखो सेम आपके यहाँ पर ये इस तरह से मैं इनको टाइट कर देता हूँ। देखो ये हमारी हेडिंग होती है ABCD और 1 2 3 ये हमारी हेडिंग होती है। तो आप इन दोनों के बीच में, जैसे A और C और D के बीच में कर्सर लाओगे तो ये हमारा साइन बनता है ये, तो आप इसे ऐसे ड्रैग कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर दोनों को एक साथ करना है सेम पोजीशन में तो दोनों को आप हेडिंग से सिलेक्ट करें और दोनों को एक साथ टाइट कर दें ऐसे। मैटर आपका सेंटर अलाइनमेंट में है तो यहाँ से ये लेफ्ट राइट सेंटर अलाइनमेंट होता है और ये अप डाउन का सेंटर अलाइनमेंट होता है हमारा। तो इस तरह से आप इसे सेट कर सकते हैं। अब इसके अंदर आप हमारा नेम ऑफ, ये मैटर हमारा जो है एक ही सेल के अंदर देखो इस तरह से इकट्ठा हो रहा है एक साथ। यहाँ पर सब डिवीज़न था जस्ट, तो ये मैटर मुझे अगले साल के अंदर चाहिए तो मैं इसे यहाँ से कट कर लूँगा और इस पर लाके पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पर मेरा मैटर अलग है, सब डिवीज़न, और ये अप डाउन है। अगर आप चेक करें तो ये बिल्कुल ऊपर नीचे है, तो इसे बोलते हैं रैप टेक्स्ट, यानी आपको इसके मैटर के ऊपर क्लिक करके यहाँ से रैप टेक्स्ट ऑन करना है तो आपका मैटर जो है वो अप डाउन हो जाएगा और यहाँ से अलाइनमेंट इसकी सेंटर वगैरह ले ले। अब ये जो मैटर है ये भी सेम इसी तरह से है, तो रैप टेक्स्ट या फिर आप F4 press कर दें, ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है। लेकिन ये वाला कॉलम भी इसके साथ मर्ज है, तो आपको यहाँ से मर्ज एंड सेंटर करना पड़ेगा। ये भी इस तरह से तीन कॉलम के साथ मर्ज है, तो मर्ज एंड सेंटर करना पड़ेगा। इन तीनों कॉलम का जो साइज़ है वो बिल्कुल सेम है। देखो यहाँ से देखोगे तो बिल्कुल मार्जिन सेम है, तो हम इन तीनों को यहाँ से ऐसे सेलेक्ट करेंगे और एक मार्जिन कर देंगे तो सबका सेम मार्जिन आपका यहाँ पर आ जाएगा। थोड़ा और स्ट्रेच करना है तो ऐसे ले सकते हैं इस तरह से। उसके बाद इसके अंदर आपका ट्रांसफॉर्म है, इसके नीचे name of sub station and income. अब इसमें थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, तो उसको एडिट करने के लिए एक्सेल के अंदर तीन प्रोसीजर होते हैं। या तो आप उसके ऊपर डबल क्लिक करें तब आपका कर्सर आ जाएगा, या फिर आप उस पर क्लिक करके कीबोर्ड से F2 press करें, F2 से भी एडिट हो जाता है। और तीसरा जो है वो आप मैटर पे क्लिक करके यहाँ फॉर्मेट, ये हमारा फार्मूला बार होता है, आप यहाँ पर भी जाकर इसे चेंज कर सकते हैं। तो इसे भी आप रैप टेक्स्ट में मैटर ले लें, सेंटर अलाइनमेंट, इस तरह से वो सेट हो जाएगा। उसके बाद अगला मैटर है हमारा name of 11 kV outgoing feeder. ये हमारा कॉलम थोड़ा स्ट्रेच है इस तरह से, मैटर को रैप टेक्स्ट, सेम अलाइनमेंट। अब यहाँ पर आपको ये भी आपको कॉलम जो है ऊपर तक आपको ये मर्ज एंड सेंटर करना पड़ेगा, क्योंकि सारा का सारा जो है वो कॉलम एक ही है। यहाँ से देखो ये कॉलम यहीं पर ख़त्म हो जाता है, रो ख़त्म हो जाते हैं, आगे ये पूरा एक है और वो अगला भी एक है। तो इसको भी आपको ऐसे सेलेक्ट करके मर्ज एंड सेंटर करेंगे। अगला कॉलम पे भी आप सेलेक्ट करके F4 press कर सकते हैं, तो मर्ज एंड सेंटर वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। कैटेगरी ऑफ फीडर इस तरह से, और यहाँ से रैप टेक्स्ट अलाइनमेंट आपकी सेम हो जाएंगी। उसके बाद यहाँ पर हमारा मैक्सिमम डिमांड है, डिमांड F2 press करेंगे और ये लास्ट तक जहाँ तक हमारे सेल हैं यहाँ तक मर्ज हुए हैं यू तक, तो आपको इसको भी यू तक सेलेक्ट करके मर्ज एंड सेंटर कर देंगे, वो सेंट्रल अलाइनमेंट में ऑटोमेटिकली चला जाएगा। अब यहाँ पर हमारा ये डेट है लिखी हुई, तो हम ये लिख देते हैं अप्रैल 22, देखो यहाँ पर 22 अप्रैल हो गया, मुझे चाहिए अप्रैल 22। तो आपको इसमें थोड़ी एडिटिंग करनी पड़ेगी। राइट क्लिक करके इसके फॉर्मेट सेल के अंदर जाएं, यहाँ पर आपको नंबर होता है, यहाँ से आपको डेट लेनी है या फिर यहाँ पर नीचे लिखी हुई है, यानी पहले हमें मंथ चाहिए, फिर डे, फिर year. Control Z, format cell alignment, यहाँ डेट फॉर्मेट सेलेक्ट करके फिर आप यहाँ से सही कर लें इसको। देखो ऐसे। अब यही फॉर्मेट सेम मुझे सब में चाहिए तो मैं इसको ऐसे ड्रैग कर दूंगा लास्ट तक। उसके बाद ये जो डेट है ये हमें चेंज करनी है तो इन्हें हम कट कर देंगे, क्योंकि जो कंडीशन मैंने यहाँ पर सेट की है सेम अब सब में लग चुकी है, तो आपको बार बार उसको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मई 2022, इसमें जून है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, इस तरह से है। जनवरी, फरवरी, मार्च, यहाँ पर 23 आएगा। F2 से आप एडिट करें, 23, इस तरह से। ये मैटर हमारा सेंट्रल अलाइनमेंट में है, आप चेक कर सकते हैं सेंट्रल अलाइनमेंट में है, तो इसे भी आपको यहाँ से सेंटर कर देना है। इसका लेफ्ट राइट अलाइनमेंट भी सेंटर होना चाहिए। उसके बाद अब यहाँ पर हमारी सीक्वेंस है 1 2 3 काउंटिंग है, तो आप 1 और 2 प्रेस करें, दोनों को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर देखो ये ड्रैग का साइन आता है, तो आप इसे ड्रैग करें प्रेस करके। ये हमारी 28 तक है, तो अभी मैं सिर्फ इसे 20 तक लेके जा रहा हूँ। मैटर को सिलेक्ट करें, सेंट्रल अलाइनमेंट है ये भी। ये सेल थोड़ा टाइट है तो आप यहाँ से इसे टाइट कर दें।
इस पूरे मैटर के अंदर जो सेल है इसमें सब में YNR है, यमुनानगर है, और इसमें BLR है, इसमें आपका STR ये। अब नीचे तक सेम है, तो आपको इसको जैसे या तो आप इसे सेलेक्ट करके यहाँ से ड्रैग कर सकते हैं, एक प्रोसीजर ये भी है। दूसरा आप इसे कॉपी करें, Ctrl+C से कॉपी करें और जितने सेल में आपको फिल करना है सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दें, तब भी फिल कर सकते हैं। तो ये दो प्रोसीजर आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोनों में से जो भी आपको अच्छा लगे वो यहाँ पर आप इसे इस तरह से फिल कर लें। मैटर आपका ये भी सेंटर अलाइनमेंट में है तो इसे भी आप सेंटर कर दें। अब यहाँ पर 66 kV sub station है, कैप्स लॉक ऑन, बिलासपुर। अब ये मैटर जो है अगर आप फॉर्मेट के अंदर देखें तो हमारा 14 तक ये पूरा का पूरा एक साल बना हुआ है, 1 से लेकर 14 तक। तो आपको इसे भी 1 to 14 तक यहाँ तक आपका बनता है। तो आप इसे यहाँ से मर्ज एंड सेंटर कर दें और रैप टेक्स्ट कर दें और यहाँ से अलाइनमेंट इसकी सेंटर कर दें। तो देखो बिल्कुल सेम बन गया है। अब अगले में भी आपको सेम करना है, तो वैल्यू लिखेंगे T1 5, same वहाँ तक सेलेक्ट करके merge and centre, wrap text और अलाइनमेंट सेंटर। तो मैंने यहाँ तक ले लिया। अब नीचे से भी 28 तक ले ही जाते हैं, तो दोनों को सेलेक्ट करके, क्योंकि पूरा परफॉर्मा एक बार में ही कवर कर लेते हैं, 28 तक यहाँ तक। इन तीनों को भी एक साथ सेलेक्ट करके आप ऐसे ड्रैग कर सकते हैं, सेम आ जाएगा। यहाँ पर भी सेम वैल्यू है यही वाली, तो आप इसे Ctrl+C से कॉपी करें और यहाँ पेस्ट कर दें। सेम इसमें है, Ctrl+C से कॉपी और यहाँ पर पेस्ट कर दें। बस यहाँ पर T2 है, आप डबल क्लिक करके भी एडिट कर सकते हैं या फिर F2 से मैंने बताया था, F2 से भी आप इसे एडिट कर सकते हैं। देखो यहाँ पर T2 है, T1 है। तो इस तरह से आपका ये फॉर्मेट जो है यहाँ तक कंप्लीट हो गया। उसके बाद आगे आपका ये मैटर सेम ही है यहाँ पर, तो मैं इस मैटर को यहाँ से कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ, मर्ज हटा देता हूँ यहाँ से, क्योंकि वो मुझे एक ही लाइन में चाहिए। उसके बाद ऑल कैपिटल हैं तो मैं कैप्स लॉक ऑन कर लूँगा। ये हमारे यहाँ से रैप टेक्स्ट हो रहे हैं इसलिए ऐसा है, आपको रैप टेक्स्ट नहीं चाहिए तो आप इसे इस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो ये हमारे फिटर्स के नेम हैं, इनमें आप कोई भी फिटर नेम फिल कर सकते हैं। सेम करने हैं सेम कर दें। मैं सभी में इनको सेम ही कर देता हूँ, यहाँ से कॉपी करके और लास्ट तक मैं इसे पेस्ट, इस तरह से मैंने इसको फिल कर दिया। अब यहाँ पर AP है, RDS, AP, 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 urban, AP, AP, आपको बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं होती। RDS ये ऑटोमेटिकली उठा लेता है इसको, AP, ND, RDS, इस तरह से। मैक्सिमम डिमांड आपका टोटली ब्लैंक है, यहाँ पर हमारी वैल्यू आ जाएगी। देखो हमारे format के अंदर ये वैल्यूज़ फिल की हुई है, तो ये मैं टोटली फिल करूँगा, क्योंकि उसके बाद मुझे इस पेज को जो है वो लैंडस्केप पेज पे सेट भी करना है और उसको एक ही पेज पर कैसे लेकर आना है, इस मैटर को एक ही पेज पर कैसे लेकर आएंगे वो भी बताना है, क्योंकि ये इस टाइम दूसरे पेज पर चला गया होगा। इसकी सेटिंग जो है वो आपको मैं कंप्लीट बताऊंगा कि कैसे इसकी सेटिंग होगी, तो वीडियो को एंड तक देखते रहें।
यहाँ पर वैल्यू कुछ ज़्यादा आ गई है। बाकी सभी सेल्स के अंदर हमारे ज़ीरो है, तो ये सब इजीली भरे जाएंगे। आप सिर्फ एक ज़ीरो फिल करें, उसके बाद आप इसे ड्रैग करें, क्लिक करके यहाँ से ड्रैग, और नीचे तक भी इसे ऐसे ही ड्रैग करें इस तरह से। टोटली मैटर जो है वो सेंटर अलाइनमेंट में है, ये लाइन एक्स्ट्रा होगी। टोटली मैटर जो है वो सेंटर अलाइनमेंट में। आप कंट्रोल स्क्रॉल से जूम कम कर सकते हैं अगर आप थोड़ा इसको पूरे पेज पर लेकर चलना चाहें यहाँ से। उसके बाद यहाँ से अलाइनमेंट इसकी सेंटर हो जाएगी। तो ये format हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हमने इसमें जो ग्रिड लाइंस होती हैं, अगर आप इसे प्रिंट चेक करेंगे तो ये अभी पोर्ट्रेट पेज पर है, तो मैटर मुझे लैंडस्केप पेज पर चाहिए, तो इसके लिए आपको पेज लेआउट के अंदर जाके ओरिएंटेशन में आपको इसे लैंडस्केप करना पड़ेगा। देखो जैसे ही लैंडस्केप करते हैं आपकी जो यहाँ पर डॉटेड लाइन दिखाई दे रही है, यानी यहाँ तक सिर्फ हमारा पेज है। अब ये इतना मैटर एक पेज पर कैसे सेट होगा, क्योंकि हमारा जो format है ये पूरा एक ही पेज पर है और A4 size पर ही है। तो आप साइज़ यहाँ से A4 भी ले लें, क्योंकि थोड़े पॉइंट्स आपके यहाँ से बढ़ जाएंगे। देखो अभी भी प्रॉपर नहीं आ रहा है, तो इसके लिए क्या करेंगे, प्रिंट के अंदर जाएं। अब यहाँ पर ये ऑप्शन होता है हमारा मार्जिन, इसको ऑन करना है। आप इसे यहाँ से थोड़ा लेफ्ट राइट कर दें, जितना भी मार्जिन आप इसे सेट कर सकते हैं, तो एक दो कॉलम आपका आ जाएगा। उसके बाद आप इन कॉलम्स को सभी को सेलेक्ट करें, क्योंकि इन कॉलम्स में थोड़ा सा मार्जिन ज़्यादा है, स्पेस ज़्यादा है, तो आप जितना स्पेस चाहिए उतना ले लें। थोड़ा एक को भी, अगर आपने किसी भी एक कॉलम को भी सिलेक्ट किया तो ये टोटली कॉलम जो है आपके सब में सेम साइज जो है वो सेट हो जाता है।
ऐसे जरा सा इस तरह से। उसके बाद आप यहाँ से डिमांड में थोड़ा चेंज कर दें, यहाँ पर आपका थोड़ा सा मार्जिन यहाँ से सेट हो जाएगा। उसके बाद आपका तीनों में यहाँ भी थोड़ा थोड़ा मार्जिन है, तो अब ज़रा सा पॉइंट आप यहाँ से सेट करें इस तरह से। अभी हमारे पास 4-5 कॉलम जो हैं वो अभी भी दूसरे पेज पर हैं। देखो नीचे से भी हमारा मैटर जो है वो प्रॉपर नहीं आ रहा है। तो अब लास्ट ऑप्शन हमारे पास क्या बचती है, पहले मैं इसकी थोड़ी कलर फॉर्मेटिंग कर देता हूँ। ये वाला फॉर्मेट का सबका कलर मैं एक कर देता हूँ यहाँ से इस तरह से। ग्रिड लाइंस हमारी प्रिंट में नहीं आ रही हैं तो उसके लिए भी आपको इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ से ऑल बॉर्डर आपको कर देना है। ऑल बॉर्डर करने से ही टोटली जो ग्रिड लाइंस हैं आपकी हाईलाइट हो जाएंगी और प्रिंट में भी आएंगी। अब लास्ट ऑप्शन, इसको पेज पर सेट कैसे करें। तो हमारे पास यहाँ पर पेज लेआउट होता है, तो पेज लेआउट के अंदर मार्जिन हम कंप्लीट कर चुके हैं, यहाँ पर हम कॉलम्स को सेट कर चुके हैं, उसके बावजूद भी ये हमारा एक पेज पर नहीं आ रहा है। यहाँ पर डॉटेड लाइन आ रही है तो ये बता रहा है कि ये इतना मैटर जो है हमारे दूसरे पेज पर है। तो आपको स्केल यूज़ करनी पड़ेगी। देखो यहाँ पर आप स्केल थोड़ा कम कर दें तो आपका मैटर जो है वो पूरा एक पेज पर आ जाएगा। आप एक बार प्रिंट प्रीव्यू भी चेक करें, देखो इस तरह से ये पूरा का पूरा जो फॉर्मेट है आपका एक ही पेज पर सेट हो जाता है। तो अगर कभी भी आपके पेज में सेटिंग्स नहीं आ रही है, प्रॉपर सेट नहीं हो रहा है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। बट ये लास्ट में यूज़ करना होता है क्योंकि इससे जो आपका साइज़ होता है, फॉन्ट साइज़ होता है, वो थोड़ा कम हो जाता है। देखो यहाँ पर भी फॉन्ट साइज़ कम है, उसी की वजह से पिक्सल्स ज़्यादा साफ नहीं आ रहे हैं। लेकिन जब इसे प्रिंट निकालेंगे फर्स्ट टाइम तो ये बहुत अच्छा प्रिंट निकलता है। मैं इसमें भी आपको थोड़ा सा सेटिंग बताऊंगा। देखो जैसे ये फॉर्मेट है तो इस फॉर्मेट के अंदर 13 कॉलम यानी 13 कॉलम के अंदर ये फॉर्मेट हमारा कंप्लीट हो चुका है। अगर आप चेक करें तो यहाँ पर 1 2 और ये 3 है, 4 5 6 7 8 9 10 11 12 और 13, ये टोटल 13 सेल के अंदर हमारा क्रिएट है। लेकिन जब नॉर्मली अगर आप पेज को देखते हैं तो आपको देखो यहाँ पर पेज दिखाई नहीं दे रहा है कि कितना पेज हमारा एक पेज पर आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो आपको थोड़ा सा मैटर टाइप करना है और उसके बाद प्रिंट में जाकर एक बार आप प्रिंट पे क्लिक कर दें, उसके बाद बैक करें। देखो यहाँ पर आपका ये बॉर्डर लग चुका है, यानी हमारे इस यहाँ पर हमारा ये पेज है और यहाँ तक 47 तक, यानी 47 रो हैं और 9 कॉलम आते हैं एक पेज के अंदर, वो भी पोर्ट्रेट के अंदर। अगर आप इसे लैंडस्केप में करेंगे तो लैंडस्केप में ये 13 कॉलम हमारे आ जाते हैं। अगर आप इसे ऐसे करेंगे तो ये 13 कॉलम हमारे लैंडस्केप के अंदर आते हैं। तो ये टोटल हमारा 13 कॉलम के अंदर हमारा फॉर्मेट है। इससे पहला फॉर्मेट जो था वो मैंने 21 कॉलम का बनाया था, तो एक ही पेज पर जबकि होते सिर्फ 13 कॉलम हैं और मैंने 21 कॉलम का परफॉर्मा जो है वो 13 कॉलम में कैसे सेट किया, उसको कैसे सेट करके बनाया था। तो अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दिया है, तो आप वहां पर उसे देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो ये format हम तैयार करना शुरू करते हैं। सिलेक्शन एंड मैनेजमेंट प्लान, ये हमारा यहीं पर मैं इसको थोड़ा साइज बढ़ा दूंगा क्योंकि ये हमारी हेडिंग है, बोल्ड हो गया। उसके बाद फर्स्ट कॉलम में न्यूमेरिक के लिए आपको छोड़ दूंगा। देखो यहाँ पर इसमें नंबरिंग है 1 2 3 4। दूसरा कॉलम प्रोजेक्ट नेम से हमारा format जो है वो शुरू हो जाएगा। यहाँ से एक लाइन में छोड़ देता हूँ, उसे बाद में सेट करेंगे। यहाँ पर अगर आप चेक करें तो देखो इसमें प्रोजेक्ट इन्फॉर्मेशन है और ये प्रोजेक्ट इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ तक मर्ज की हुई है, यानी एक कॉलम रो आपका यहाँ तक मर्ज किया हुआ है। तो आपको ये मैटर यहाँ से पहले तो इसे आप इसे कट करें और इस मैटर में लाके पेस्ट करें। अब इसे आपको कितने काउंट करने पड़ेंगे मैं देख लेता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 7 तक ले लेते हैं। तो यहाँ तक आपका ये 7 कॉलम तक जाके इसे मर्ज एंड सेंटर कर दें। तो यहाँ पर आपका ये मर्ज एंड सेंटर हो जाएगा। बैकग्राउंड ब्लैक है तो बैकग्राउंड ब्लैक आप यहाँ से इसकी बैकग्राउंड दे सकते हैं, लेकिन आपका मैटर भी ब्लैक हो गया तो फॉन्ट कलर आपको यहाँ से वाइट देना पड़ेगा इस तरह से। तो नेक्स्ट कॉलम में हमारा प्रोजेक्ट नेम है। कॉलम को थोड़ा स्ट्रेच करना पड़ेगा आपको क्योंकि इसमें और भी मैटर आएगा। ओनर, बजट है, ड्यूरेशन है, स्टार्ट है, एंड है। इसके बाद भी है बट यहाँ तक पहले ले लेते हैं इसे। मैनेजमेंट प्लान। ये मैटर देखो, अगर आप देखना चाहेंगे तो ये पूरा एक ही साल के अंदर इकट्ठा किया हुआ है, मतलब जैसे ऐसे लिखा है सिंपली तो ये पूरा एक लाइन के अंदर आया है। तो इसको एक ही को इसी में सेट करने के लिए आपको यहाँ से रैप टेक्स्ट कमांड को यूज़ करना पड़ेगा। ये आपका मैटर यहीं पर सेट हो जाएगा। आप इसे थोड़ा स्ट्रेच करेंगे तो इस तरह से सेट हो जाएगा।
रो को आप यहाँ से टाइट कर सकते हैं, क्योंकि इनकी सेटिंग्स रो कॉलम की जो होती है इनके बारे में मैंने पहले वीडियो में बताया हुआ है कि ये हमारी ABC और 1 2 3 जो होती है हेडिंग होती है, और आप किसी भी कॉलम के बीच में अगर कर्सर लेकर आएंगे तो यहाँ पर ये रीसाइज का साइन आपका बनता है, आप इसे स्ट्रेच कर सकते हैं। इसी तरह से हमारे रो होते हैं तो आप रो को भी इसकी हाइट विड्थ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अलाइनमेंट हमारी ये होती है, सेंटर अलाइनमेंट, लेफ्ट अलाइनमेंट, जैसी भी आप रखना चाहें वहाँ पर आप इसे सेट कर लें। उसके बाद F2 press करके आप एडिट कर सकते हैं। इसमें 4 है। यहाँ पर हमारा एक सेल जो है वो खाली है। अगर आप चेक करें यहाँ पर पूरा का पूरा जो एक रो है वो खाली है यहाँ पर। तो आगे का मैटर भी फिट कर देते हैं, पहले ये वाला कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पर R.IHRNG hiring है, बजट के अंदर वैल्यू है आपकी 95.600। देखो एंटर प्रेस करने पर वो पॉइंट्स आपके नहीं आएंगे, 85 मैं उनको भी अभी बता रहा हूँ आपको वो कैसे आते हैं इसके अंदर। 8900। पहले तो मैं यही बताता हूँ कि इसके अंदर जो डेसिमल्स होते हैं वो ऐसे कभी भी कहीं भी आप अगर आप लिखना चाहेंगे तो डेसिमल्स आपको कभी भी शो होंगे ही नहीं। तो आपको उनको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद होम आपका जो टैब होता है हमारा होम टैब में यहाँ पर देखो हमारे इंडेंट्स होते हैं, इसको इंक्रीज़ करना और डिक्रीज़ करना यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अब देखो अगली जो वैल्यू है अगर आप देखेंगे तो वो ब्रैकेट के अंदर है। तो जब आप एक्सेल के अंदर ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं तो आपकी वैल्यू देखो कुछ और कन्वर्ट हो जाएगी। एंटर प्रेस करने पर ये माइनस में आ जाती है। तो इसे ब्रैकेट में कैसे लेंगे, आपको उस सेल पर राइट क्लिक करना है और फॉर्मेट सेल के अंदर जाना है। फॉर्मेट सेल में जाके आपको इसको टेक्स्ट लेना पड़ेगा और ओके, या फिर आप यहाँ से भी इसको टेक्स्ट ले सकते थे। फिर आप वैल्यू लिखेंगे तो वो ब्रैकेट में ही रहेगा। देखो इस तरह से अगर आपको ये निशान दिखाई दे तो आप यहाँ से इसे इग्नोर कर सकते हैं, वो मैसेज वहाँ से चला जाएगा। इसकी अलाइनमेंट आपको फिर राइट करनी पड़ेगी। उसके बाद अब सेम वैल्यू मुझे नीचे चाहिए तो मैं कंट्रोल डी प्रेस कर सकता हूँ। कंट्रोल डी फॉर होता है डाउन फिल। सेम वैल्यू का आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं कंट्रोल डी प्रेस करके। कंट्रोल are से राइट फिल होता है। ठीक है, 18 अगस्त सेम है, कंट्रोल डी 18 अगस्त आ जाएगा। उसके बाद इसके आगे भी वैल्यू है हमारी 9 जुलाई से हमारा शुरू हो जाएगा, फिर 16 जुलाई है, 23 जुलाई है, 30 जुलाई है, 6 अगस्त है, 13 अगस्त। ऐसे F2 edit करें अगर कुछ भी चेंजेस चाहिए तो। अब यहाँ पर आपका मैटर अलग आ जाएगा, Gantt chart end of week, इस तरह से। Format के अंदर देखेंगे तो ये भी आपका अलाइनमेंट राइट हो रहा है, तो आपको इसको भी सिलेक्ट करके यहाँ तक मर्ज एंड सेंटर करना है और अलाइनमेंट इसकी राइट कर देंगे, तो ये राइट अलाइनमेंट पे आपका सेट हो जाएगा। बैकग्राउंड कलर आप चेंज कर दें और फॉन्ट कलर आप यहाँ से चेंज कर दें। तो इस तरह से हमारा ये format अभी बनना शुरू हो गया। यहाँ पर हमारे सभी में कलर है, देखो ब्लू है, ग्रीन और येलो है, तो उसको सिलेक्ट करके सबको ब्लू करना है। इसमें मैं ग्रीन कर दूंगा और यहाँ पर येलो हमारा कलर आ जाएगा ऐसे। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक पूरा का पूरा सेल बना हुआ है कमेंट का, तो आप यहाँ पर मैटर लिखें। आप इस पूरे के पूरे सेल को जहाँ तक हमारा मैटर है, जहाँ तक हमारा मैटर है वहाँ तक सेलेक्ट करके एक बार मर्ज एंड सेंटर कर दें। उसके बाद इसकी अलाइनमेंट यहाँ से सेट कर दें, तो आपका वो पूरा का पूरा सेल जिस तरह से आपके चार्ट format के अंदर है उस तरह से आपको दिखाई देगा। उसके बाद एक रो हमारा नीचे बिल्कुल ब्लैंक है, खाली है, तो आपको ये रो पूरा छोड़ देना है। उसके बाद आगे यहाँ पर हमारा मैटर आएगा, Deliverable name, task name, यहाँ पर आपका असाइंड टू आ गया, इसमें कॉस्ट, ये कॉलम आपका यहाँ से खुल जाएगा इस तरह से। ड्यूरेशन, स्टार्ट एंड डेट हमारी सेम रहेगी यही वाली, तो आप यहाँ से इसे कॉपी कर लें और यहाँ पर लाके एंटर प्रेस कर दें, पेस्ट हो जाता है। डेवलप चलिए, ये भी आपको यहाँ से रैप टेक्स्ट करना पड़ेगा क्योंकि मैटर आपका नीचे तक है, चेक कर सकते हैं। ये वाला मैटर जो है पूरा का पूरा, जैसे यहाँ पर ये लाइन है ये भी थोड़ी कलर्ड है, आप यहाँ से इसे थोड़ा सा कलर चेंज कर दें और सेम इसमें भी आपका कलर आएगा, सेम कलर आप यहाँ से दे दें। सेम यहाँ पर भी है, कंट्रोल डी प्रेस करूँगा, फिर उसके बाद एस, अब्बास है, यहाँ पर भी सेम है, कंट्रोल डी प्रेस करेंगे। यहाँ पर हायरिंग वाला है तो मैं इसे कंट्रोल सी से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पर इनकी वैल्यू है 4, 8.00। पॉइंट्स डेसिमल्स इसमें आ जाएंगे क्योंकि मैंने पॉइंट का यूज़ किया है।
0.5 डेज। स्टार्ट में आपका 5 जुलाई है, सब में 3 में 5 जुलाई है, माइनस जुलाई सेम है तो कंट्रोल डी कंट्रोल डी 3 बार आ गया। उसके बाद 6 है और यहाँ पर 9। सेम आपका अगले में भी है, एंड पॉइंट में भी। आप इसे कॉपी करें और इस पर एंटर प्रेस करें, पेस्ट हो जाएगा। नो वाले में कलर है, चेक करेंगे आप, ब्लू और सब में येलो, तो यहाँ पर ब्लू कलर, बाकी सब हमारे येलो हो जाएंगे। अभी मैंने ग्रिड लाइंस देना नहीं बताया, तभी इसमें ग्रिड लाइंस आपको दिखाई नहीं दे रही हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो ग्रिड लाइंस आपको प्रॉपर थोड़ी थोड़ी दिखाई दे रही हैं। तो ये जब ग्रिड लाइंस ऑन करूँगा तो ये भी आपको दिखाई देंगी। तो ये दो format हमारे कंप्लीट हो गए। अभी दो और हैं इसमें। अभी यहाँ पर समरी है हमारी, समरी वाली लाइन में पूरी में ब्लू कलर है। इसमें सब में एक चीज़ मैंने नोट की है, देखो आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाली वैल्यू सेम यहाँ पर है, तो मुझे बार बार टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं इसी को सारे को यहाँ से कॉपी करूँगा और यहाँ पर लाके पेस्ट कर दूँगा। लेकिन इनकी अलाइनमेंट जो है वो राइट अलाइनमेंट हो रही है, वो लेफ्ट अलाइनमेंट हो रही है। बस इनकी अलाइनमेंट जो है मुझे यहाँ से राइट करनी है, राइट करने से वहाँ पर वो आ जाएगा। बस इसके अंदर एक नया कमेंट्स है वो यहाँ पर सेट हो जाएगा। इनकी वैल्यू है कॉस्ट में 4,800 और यहाँ पर 6000, 000 जो है वो डेसिमल्स आपको यहाँ से सेट करने पड़ेंगे, मैंने बताया था अभी इसके बारे में। और ये ब्रैकेट वाला यहाँ भी ब्रैकेट वाला है तो मैं कॉपी करके यहाँ पर भी सेम कर दूंगा। फिर F2 से जो वैल्यू चेंज करनी है मुझे वो मैं यहाँ पर वैल्यू चेंज कर दूंगा, क्योंकि मैंने बताया था कि ब्रैकेट आता नहीं है इस तरह से प्रॉपर।
5 5 0, 5 जुलाई एक्चुअल, 9 जुलाई है, कॉपी किया, सेम एंटर, ये यहाँ पर सेम है हमारा। कमेंट प्रोवाइड, हाँ ठीक है, ये वाले में थोड़ा सा चेंज है, कमेंट सेम है, बाकी मैं इस पूरे साल को ही ऐसे कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करूँगा, कॉपी और यहाँ पर पेस्ट, बट ये लास्ट तक पेस्ट है, यहाँ तक आपको मर्ज एंड सेंटर करना पड़ेगा। दो बार मर्ज करें तो ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा आपका। वैल्यू आपकी जो भी है यहाँ पर प्रोवाइड कमेंट तक है हमारा है, तो ऐसे वो हो जाएगा। आप मैटर अगर सिर्फ इतना सा बोल्ड करना चाहें तो वो सेलेक्ट करके बोल्ड इतना भी हो सकता है। डबल क्लिक करें, सेलेक्ट करें और बोल्ड, क्योंकि मैटर के अंदर इसी टाइप का format है आपका। अभी एक format और है हमारा लास्ट, सेम वैल्यू है हमारी, तो मैं यहाँ से पूरी लाइन को कॉपी कर लूँगा। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पर एक लाइन छोड़ के यहाँ पर एंटर प्रेस करें, पूरी लाइन आपकी पेस्ट हो जाएगी, क्योंकि सेम है यहाँ पर, बस वैल्यू आपकी चेंज हो जाएगी। चैनल प्लान है, अलाइनमेंट इनकी चेंज हो रही है, तो अलाइनमेंट आप यहाँ से लेफ्ट कर लें, और ये मैटर जो है वो रैप टेक्स्ट होगा, क्योंकि एक ही साल के अंदर उसको हमें इकट्ठा करना है। सेम आपको रैप टेक्स्ट, इनके लिए शॉर्ट कमांड भी होती है, F4 आप रिपीट करके उसको भी कर सकते हैं। तो ये इस तरह से हमारा मैटर पूरा हो गया।
डी कैपिटल है, F2 से एडिट करेंगे और डी कैपिटल करेंगे, बी सेम है, इसमें डी वाला है, कंट्रोल सी से कॉपी, यहाँ पर पेस्ट, बैलेंस एस अब्बास, और सेम इसमें भी एक जीरो एक्स्ट्रा आ गई है भैया, सेम है। अरे 28 तक था यार, एक्स्ट्रा कैसे जा रहा हूँ मैं। 7 डेज है ड्यूरेशन इसकी, 1 day, same control D 1 day, इसमें 2 डे है तो कंट्रोल डी और F2 से आप, हाँ सॉरी कंट्रोल डी और फिर F2 से भी चेंज कर सकते हैं ऐसे। बाकी यहाँ पर 1 डे है और नीचे इसमें सेम है इस तरह से कंट्रोल डी से। स्टार्ट हमारा 12 जुलाई से है, 3 में 12 है, कंट्रोल डी, और ये हमारा 13 से है, 2 में 13 है, बाकी 20 जुलाई है हमारा सब में। एंड पॉइंट्स में यहाँ पर थोड़े से कलर्स आपके चेंज हैं, देखो ये कलर्स वगैरह, तो ये मैं दे देता हूँ। 2 के अंदर हमारे ब्लू है, बाकी इसमें नीचे तक हमारा येलो है ऐसे। तो ये format हमारा लगभग हमारा कवर हो चुका है। पहली वैल्यू में हमारा न्यूमेरिक ये जो कॉलम था हमारा, हमने अभी इसको फिल नहीं किया, तो यहाँ पर हमारी वैल्यू होती है पर 1 2 3 4 5 इस तरह से, और इनके भी सेम इसी तरह से 1 2 3 4 5 आपके आ जाएंगे। ये अलाइनमेंट आपकी लेफ्ट हो जाएगी। आप दोनों को सेलेक्ट करके ड्रैग भी कर सकते हैं। तो बात आ जाती है ग्रिड लाइंस की, क्योंकि प्रिंट प्रीव्यू जब आप इसका चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको ग्रिड लाइंस देखने को नहीं मिलेगी। मैंने पहले से ही पेज को लैंडस्केप में करने आपको बताया था कि यहाँ से पेज लैंडस्केप में होगा। तो ग्रिड लाइन कैसे आएगी, इसको आप अभी यहाँ पर आपको लाइनिंग नहीं चाहिए, ये रो आपको नहीं चाहिए, यहाँ पर हमारे format के अंदर ये रो नहीं है, तो मुझे इस रो को यहाँ पर राइट क्लिक करके डिलीट करना पड़ेगा, वो रो वहाँ से ख़त्म हो जाता है। ये वाला पूरा का पूरा आपको एक बार सेलेक्ट करके आपको मर्ज एंड सेंटर करना पड़ेगा और फिर आप इसको अलाइनमेंट आपकी बैक करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप इसको ऐसे ही करेंगे तो ये पूरी की पूरी लाइन जो है वो ग्रिड लाइंस भी आपकी प्रिंट में आएगी। तो ये भी आपको मर्ज करना पड़ेगा। और यहाँ पर भी एक लाइन है, इसको भी आप F4 press कर दें तो ये भी मर्ज हो जाती है। अब आप पूरा मैटर सेलेक्ट करें यहाँ तक, और यहाँ पर बॉर्डर के अंदर जाके आपको ऑल बॉर्डर यहाँ से ऑन कर देना है, तो आपकी टोटली ग्रिड लाइन जो है वो प्रिंट पे आ जाएगी। अब हमारा जो मैटर है ये 4 कॉलम जो है वो दूसरे पेज पर जा रहे हैं, तो इनको भी हमें एक पेज पर सेट करना है। तो प्रिंट के अंदर गए, यहाँ पर आपको मार्जिन होता है, आप इसे यूज़ करें इस तरह से। यहाँ पर भी हमारे पास स्पेस बचा हुआ है, देखो इतना स्पेस यहाँ पर है, 1 इंच का होता है ये। अब ये इधर हो गया, चलो आओ आप यहाँ पर अभी भी हमारे 3 कॉलम बचे हुए हैं। तो आपको पेज लेआउट के अंदर जाके आपको स्केल का यूज़ करना पड़ेगा, या फिर अगर आपके कॉलम्स के अंदर स्पेसेस बच रहा है तो आप पूरे कॉलम्स को हेडिंग से सिलेक्ट करें इस तरह से और इनको थोड़ा सा टाइट कर दें जितना भी हो सकता है। और इनमें भी थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन हो सकता है तो मैं इनको भी थोड़ा सेलेक्ट करूँगा ऐसे। जस्ट 2 कॉलम हमारे रह गए हैं, तो आप यहाँ से स्केल कम कर दें। देखो इस तरह से हमारा पूरा का पूरा format जो है वो पूरा एक पेज पर सेट हो गया है। तो इस तरह से आप format कोई भी बनाना एक्सेल के अंदर सीख सकते हैं। तो आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है, क्योंकि इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ इस तरह से format जो है वो मैं बनाता रहता हूँ, तो उनके वीडियो में डालता रहता हूँ। अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो आपको नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। Thank you.